हाई फ्रेंड्स मैं हूँ हफीन्स आप देख रहे हैं हिंदी टेक्ट्यूड्स आज के इस वीडिये में हम लोग डिस्क डिफ्राग्मेंटेशन के बारे में जानेंगे दीके तो आगर आप Windows में कोई एक ड्रायव पर जाकर राइट लिक करते हो तो आपको वहाँ एक ओप्षन दिखाए देगा कैसे देखिए अगर आप हार्डिस्क में कोई एक डाटा कापी करते हो तो हार्डिस्क में डाटा कैसे स्टोर होता है स्टोर होता है एक प्लेस तक आकर रुख जाता है अगर आपका डाटा वहां तक खासम होता है तो अब दूसरा कोई data आप copy करते हो तो वहाँ से ही continue होकर copy करता जाता है ठीक है यह एक sector में store होता हुआ जाता है ठीक है तो उसमें एक magnetic disk होता है ना उस पर store होता हुआ जाता रहता है ठीक है तो फ्रेंट गी किये हैं हम लोग हार्ट डिस्म पे क्या करते हैं बहुत सारा का data copy करते हैँ ठीक है copy करने के बाद अगर आपको उसमें कोई एक data पसंद नहीं आता है तो क्या करते हो उसमें से delete करते här刚 तो डिलीट में तो डिलीट नहीं करते हो ना, जिस तरह आप कापी करते हो उसी तरह डिलीट नहीं करते हो, आपकी मर्जी जहां चाहे वहां सांग को डिलीट कर दिया, जहां चाहे वहां से मूवी को डिलीट कर दिया, इस तरह डिलीट करते हो, ठीके, तो डिलीट करने से क्य तो क्या मि Tenemos क्या करेगा उसको फाइल पुरिट कर देंगा जहां जहां ख區 उस जगह पर सबस्क भाइल ठोब कर देगा तisterDнова. हिसे उसी सबस्सक्राइब कर दूप खे, ढौकी हो जाएगा पर मॉर्स को फाइल को खाप है यानि कहां कहां पर उसके parts पड़े हैं, उस parts पर भूमता जाएगा, ठीक है, तो इससे क्या होगा, आपकी hard disk की speed का performance कम हो जाएगा, ठीक है, तो इसलिए आपके hard disk slow हो जाएगी, तो इसलिए बहुत सारे लोग defragmentation करते हैं, defragmentation क्या करता है, वहाँ वहाँ पड़े हुए files को लेका कर एक group जैसा बनाता है, ताकि आप दुबारा से उस file को open करते हो ना, तो fastly read हो, ठीक है, तो इसलिए आपको भी defragmentation करना चाहिए, आपको एक example से समझाओं, तो देखिए आपके घर में एक shelf है, ठीक है, तो उस shelf में बहुत सारे किताबे हैं, तो आप क्या करते हो, आ तो आप क्या करोगे, उन सारे किताबों को हटा कर एक बड़ा space बनाओगे, क्यूंकि देखिए वो सारे space तो आपको जरूरत नहीं है, ठीक है, तो आप उसको हटा कर ये बड़ी किताब वहां रग दोगे, ठीक है, तो इससे आप आसानी से वहां रग पाओगे, बाद में दुबारा से आसानी से निकाल पाओगे, तो defragmentation करने पर भी यही होता है, जहां जहां पर भी खाली space है ना, जहां जहां पर भी parts पड़े हुए है ना, उन साब को लेका कर एक group बनाता है, दुबारा से आप उसको read करते हो तो fast read होता है, तो friends ये था defragmentation, अगर आपको like करिए, share करिए, thank you